Hello friend, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। तो फ्रेंड, ना ही आलू उबालना है ना ही कसना है। आज हम सबसे आसान तरीके से बनाएंगे बिना सूजी, बिना मैदा, बिना बेसन बहुत ही ज़्यादा टेस्टी कुरकुरा मज़ेदार नाश्ता, जिसे आप हफ्तों स्टोर करके रख सकते हैं। और इस नए नाश्ते को खाने के बाद सभी आपकी तारीफ करते नहीं थकेंगे। तो फ्रेंड, आज की रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। तो चलिए इस मज़ेदार सी रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं, जो जितनी ज़्यादा क्रिस्पी है, चटपटी है, उससे ज़्यादा ये हेल्दी है। तो इस रेसिपी को बनाने के लिए मैंने क्या लिया है, यहाँ पे मैंने दो मीडियम साइज़ के कच्चे आलू लिए हैं, जो वेट ने हमारे मुश्किल से 50 ग्राम है। अब आलू को हम फटाफट छील लेंगे। तो फ्रेंड, आप हमारी ये मज़ेदार सी रेसिपी कहाँ से देख रहे हैं जल्दी से कमेंट बॉक्स में लिख के बताइएगा और साथ में जगह का नाम लिखना मत भूलिएगा ताकि हम आपको thanks कर पाएँ। तो चलिए आलू को हम फटाफट छील लेते हैं। तब तक आप वीडियो को लाइक कर दीजिए, बाद में आप भूल जाते हैं। तो यहाँ पे देखिए आलू को मैंने छीलने के बाद इस तरीके से वॉश कर लिया है। अब यहाँ पे हम आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट सी टिप देंगे। यहाँ पे हमें एक आलू ले लेना है और इसको कैसे कट करना है वो आपको बताएंगे। तो दोनों आलू की कटिंग अलग-अलग तरीके से होगी। सबसे पहले हम आलू को डिवाइड कर लेंगे इस तरीके से दो भाग में। फिर इस तरीके से हम इसके पतले पतले तीन कट लगाएंगे और फिर इसको इस तरीके से छोटे-छोटे क्यूब्स में कट करेंगे। देखिए जैसे मैं कर रही हूँ उसी तरीके से आपको करना है। ये देखिए इस तरीके से तीन कट लगा देंगे तो आलू की कटिंग में आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगी। अगर आपकी फैमिली बड़ी है तो आप आलू की मात्रा को बढ़ा सकते हैं। तो देखिए एक आलू हमें इस तरीके से कट कर लेना है और दूसरा आलू कैसे कट करना है ये इम्पोर्टेंट है। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से आलू को हम तीन लंबे लंबे भाग में कट कर लेंगे। ये देखिए इसकी हमें इतनी रखनी है थिकनेस को। और अब हम क्या करेंगे, इसको हम इस तरह से लंबा लंबा कट करेंगे। इससे रेसिपी का लुक बहुत ही सुंदर आएगा। तो देखिए जैसे मैं कट कर रही हूँ उसी तरीके से आपको कट करना है और इसको हम तुरंत पानी में डाल देंगे ताकि ये काले ना पड़े। तो यहाँ पे आपको पानी भी साथ में रखना है। देखिए इस तरीके से आपको कट करना है। इसकी जो थिकनेस होनी चाहिए बहुत ज़्यादा मोटी और बहुत ज़्यादा पतली नहीं रखनी है आपको। तो यहाँ पे देखिए बातों ही बातों में आलू की कटिंग हो चुकी है। तो सारा खेल आलू की कटिंग का ही था इस रेसिपी में, तो इसीलिए आपको थोड़ा सा कटिंग का ख्याल रखना है। अब हम इस आलू को वॉश करके लेके आते हैं ताकि इसका सारा स्टार्च निकल जाए। फिर आपको रेसिपी को फटाफट बना के दिखाते हैं डियर। तो यहाँ पे देखिए आलू को मैंने तीन से चार पानी अच्छे से वॉश कर दिया है, सारा स्टार्च निकल चुका है, आलू हमारा बिल्कुल सफ़ेद हो चुका है। अब हम सबसे छोटा वाला मिक्सी का जार ले लेंगे, ना बड़ा वाला ना मीडियम वाला, सबसे छोटा वाला इस्तेमाल करना है। उसके अंदर अपने आलू को ट्रांसफ़र कर देंगे और इसी के साथ हम इसमें एक मीडियम साइज़ का प्याज डालेंगे, जिसको हमने इस तरीके से लंबा लंबा मोटा मोटा कट कर लिया है। अगर आप प्याज नहीं खाते तो स्किप कर सकते हैं डियर, अगर खाते हैं तो ज़रूर डालिएगा, इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा। फिर एक इंच का अदरक लिया, जिसको अच्छे से वॉश करके छिलका निकाल लिया है। अदरक का बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है तो अदरक को ज़रूर डालिएगा। फिर दो ग्रीन चिली डालेंगे, क्योंकि मेरी स्पाइसी नहीं है तो मैं दो डाल रही हूँ। अगर आपकी स्पाइसी हो तो आप सिर्फ एक डालना। और तीन कलियाँ लहसुन की डालेंगे, अगर आप लहसुन नहीं खाते तो स्किप कर सकते हैं डियर। फिर इसके बाद हम इसमें डालेंगे क्या, हाफ टी स्पून तक कच्चा जीरा। यहाँ पे हमें पानी या और कोई मसाले या नमक डालने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आलू प्याज में खुद का पानी होता है। अब इसको कवर करके बिल्कुल अच्छे से इसका पेस्ट बना लेंगे। तो चलिए पेस्ट बना के लेके आते हैं, फिर आपको दिखाते हैं। तो यहाँ पे देखिए मैंने इसको पीस लिया है। पीसने में बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होती है, अच्छे से पिस जाता है हमारा प्याज और आलू बिना पानी डाले। ये देखिए पानी आपको नहीं डालना है, बस इस बात का ख्याल रखना है। अब एक बड़े साइज़ का बर्तन ले लेंगे और उसके अंदर इसको ट्रांसफ़र करेंगे सारा का सारा। और ट्रांसफ़र करने के बाद अब इसके अंदर हम कुछ चीज़ें ऐड करेंगे। क्या क्या आइए आपको बता देते हैं। सबसे पहले हम इसमें डालेंगे कलौंजी, जिसको मगरेला ही बोलते हैं। अगर इसका कोई नया नाम हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। एक छोटा चम्मच इससे डालने से बहुत ही सुंदर सा लुक आएगा। अगर ना हो तो स्किप भी कर सकते हैं। अब एक छोटा चम्मच इसमें डालेंगे सफ़ेद तिल, जो कैल्शियम से भरपूर होते हैं। तो तिल का इस्तेमाल आप अपने नाश्ते में ज़रूर कीजिए, इससे बहुत ही ज़्यादा आपको फ़ायदा मिलेगा हेल्थ में। और फिर इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल देंगे, तो जितना नमक आप खाते हैं उतना डाल सकते हैं। थोड़ा सा टर्मरिक पाउडर यानी हल्दी, हल्दी हमें ज़्यादा नहीं डालनी है, सिर्फ दो से तीन चुटकी ही डालनी है, बस इतनी हल्दी काफ़ी है। यहाँ पे हमने इसके अंदर हरी मिर्च भी डाली है, तो हमें थोड़ी सी कुटी हुई लाल मिर्च डाल देनी है। अगर आपका बच्चा बहुत ज़्यादा छोटा है तो आप हरी मिर्च को स्किप कर सकते हैं डियर, सिर्फ कुटी हुई लाल मिर्च भी डाल सकते हैं। फिर मैंने तीन से चार कड़ी पत्ते को इस तरीके से मोटा मोटा कट कर लिया है, जिसको मीठी नीम बोलते हैं। अगर आपके पास ये ना हो तो आप इसकी जगह पर सिर्फ धनिया भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पर ढेर सारा धनिया डाल देंगे, इससे बहुत ही सुंदर सा लुक आएगा। दोनों के कॉम्बिनेशन से बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है, यानी तिल और हमने जो इसके अंदर मसाले डाले हैं उसके कॉम्बिनेशन से बहुत ही बढ़िया टेस्ट आएगा इस रेसिपी में। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब इसमें हम क्या डालेंगे, एक चुटकी हींग डालेंगे। हींग नाश्ते को टेस्टी बनाने के साथ साथ पचाने का काम करती है। और अब इसमें हम डाल देंगे गरम मसाला चौथाई चम्मच तक, जो मेरा होममेड है। अगर आपको इसकी रेसिपी चाहिए तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करना, मैं आपके साथ शेयर करूँगी। किचन के बेसिक मसालों से साथ ये रेसिपी तैयार हो जाती है। और अब इसके अंदर हम क्या डालेंगे आइए आपको बता देते हैं। तो चलिए आपको दिखाते हैं वो सीक्रेट चीज़ क्या है जो हर किचन में आपको आसानी से मिल जाती है, जिससे ये रेसिपी बहुत ही गजब की बनेगी और हेल्दी बनेगी। फ्रेंड वो है हमारा हर किचन में मौजूद गेहूं का आटा। ये वही आटा है जिससे हम लोग रोटी बनाते हैं, चपाती बनाते हैं। वेट नहीं है मुश्किल से 50 ग्राम है, नाप में एक कप है, आप कटोरी से मेजरमेंट कर सकते हैं। इस रेसिपी में आपको मेजरमेंट का खास ख्याल रखना है। तो यहाँ पे अब इसके अंदर हम इसको चटपटा बनाने के लिए डाल देंगे चाट मसाला हाफ टी स्पून तक। अगर आपके पास चाट मसाला ना हो तो आप इसकी जगह पे नींबू का रस डाल सकते हैं या फिर ड्राई आमचूर पाउडर यानी खटाई का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब हम सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे, क्योंकि प्याज और आलू में खुद का पानी होता है, तो इस रेसिपी में आपको पानी डालने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। तो फ्रेंड यहाँ पे देखिए बिल्कुल अच्छे से मिक्स कर दिया है। यहाँ पे हम इसको दो मिनट का रेस्ट देंगे तो आलू और प्याज खुद का पानी और छोड़ देगा और ये अपने आप थोड़ा सा गीला हो जाएगा। इसीलिए आपको इसके अंदर एक्स्ट्रा पानी डालने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। तो चलिए इसको दो मिनट के लिए साइड में रख देते हैं, तब तक हम दूसरा काम करेंगे जब तक ये अपना तैयार होगा। तो चलिए दूसरा काम शुरू करते हैं।
तो फ्रेंड यहाँ पे देखिए एक बड़े साइज़ का बर्तन ले लिया। अब इसके अंदर हम क्या डालेंगे, आइए आपको बता देते हैं। अब इसमें हम डालेंगे दो मीडियम साइज़ की प्याज, जिसको मैंने इस तरीके से लंबा लंबा पतला पतला कट कर लिया है। इस तरीके से प्याज को कट करेंगे तो नाश्ते का बहुत ही सुंदर सा लुक आएगा और नाश्ता हमारा बहुत ही ज़्यादा देखने में खूबसूरत लगेगा और खाने में बहुत ज़्यादा क्रंची लगेगा, क्योंकि प्याज इसमें बहुत ही अच्छा सा क्रिस्प लेके आएगी। फिर इसके अंदर हमने क्या लिया है, यहाँ पर मैंने तीन से चार हरी मिर्च लिया है, जिसको मैंने इस तरीके से लंबा लंबा कट कर लिया और इसके बीज निकाल दिए हैं। तो अगर आपकी हरी मिर्च बहुत ज़्यादा स्पाइसी हो तो आप सिर्फ दो डालिएगा। और यहाँ पे अब इसमें हम डालेंगे ढेर सारा हरा धनिया, एक छोटा कप तक मैंने डाला है हरा धनिया, जिससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। फिर यहाँ पे हम क्या डालेंगे, आइए आपको बता देते हैं। तो यहाँ पे अब हम ले लेंगे एक चम्मच साबुत धनिया, जिसको हम इस तरीके से मसल कर डालेंगे। मसलने से क्या होगा, धनिया बिल्कुल अच्छे से इस तरीके से बीच से डिवाइड हो जाएगी और बहुत ही अच्छा सा क्रिस्प आएगा नाश्ते में। और अब इसके बाद हम इसमें डालेंगे एक चुटकी हींग। हींग नाश्ते को टेस्टी बनाने के साथ साथ नाश्ते को बिल्कुल भी गैस नहीं बनाती है, तो इसलिए हींग ज़रूर डालना है। फिर इसमें आधा चम्मच डाल देंगे सौंफ मोटी वाली, अगर ना हो तो स्किप भी कर सकते हैं। फिर इसके बाद इसमें हाफ टी स्पून डालेंगे ज़ीरा, जीरे के कॉम्बिनेशन से बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। और दो चुटकी हम इसमें काली मिर्च का पाउडर डाल देंगे, जिससे बहुत ही बढ़िया टेस्ट आएगा। फिर थोड़ा सा टर्मरिक पाउडर यानी हल्दी, हल्दी हमें दो से तीन चुटकी डालनी है, ज़्यादा नहीं डालनी है, क्योंकि इससे ज़्यादा डालेंगे तो पीलेपन की जगह पे लालपन आ जाता है, जो देखने में अच्छा नहीं लगता है। फिर इसके बाद थोड़ी सी कुटी हुई लाल मिर्च, क्योंकि हमने हरी भी डाली है, सिर्फ चौथाई चम्मच डालेंगे। फिर इसके बाद इसमें हम चौथाई चम्मच डाल देंगे मैगी मसाला। अगर आपके पास ना हो तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं, आप इसकी जगह पे क्या ले सकते हैं, आप इसकी जगह पे गरम मसाला भी ले सकते हैं। एक से दो बूंद ऑयल डाल देंगे, आप घी और बटर भी डाल सकते हैं, सरसों का तेल भी डाल सकते हैं। और सारी चीज़ों को अच्छे से मिला देंगे। यहाँ पे अभी तक हमने नमक नहीं डाला है, क्योंकि पहले अच्छे से मिला देना है। अगर हम नमक डाल देंगे तो प्याज फटाफट पानी छोड़ने लगेगी, जो हमें नहीं करना है। तो इस तरीके से अच्छे से मिलाएंगे हल्के हल्के हाथों से, तो प्याज के सारे लच्छे खुल जाएंगे। तो देखिए खुल गए हैं। अब इसके बाद हम इसमें डाल देंगे नमक। तो नमक आपको अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालना है, जितना खाते हैं। मैं इसमें हाफ टी स्पून डाली हूँ, अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिएगा। फिर इसके बाद हम इसमें क्या डालेंगे, आइए आपको बता देते हैं। अब इसमें हम डालेंगे चार चम्मच बेसन, मोटा महीन जो भी हो आप इस्तेमाल कर सकते हैं। सिर्फ चार छोटा चम्मच लेना है, अगर आपका बड़ा है तो आपको सिर्फ दो लेना है। अब इसमें हम चार चम्मच डाल देंगे चावल का आटा। अगर आपको चावल के आटे की रेसिपी चाहिए तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करना, मैं आपके साथ शेयर करूंगी। वेट ने दोनों को देखें तो दोनों हमारे दस दस ग्राम है। अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। ये देखिए हाथों से मिक्स कर लिया है। अब यहाँ पे ले लेंगे रूम टेम्परेचर का पानी, थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे और अच्छे से मिलाएंगे। यहाँ पे ख्याल ये रखना है कि हमें ज़्यादा पानी का इस्तेमाल नहीं करना है, क्योंकि प्याज आगे भी पानी छोड़ेगी। अगर आप ज़्यादा पानी डाल देंगे तो रेसिपी बेकार हो जाएगी। तो यहाँ पे मैंने तीन से चार चम्मच पानी डाल के इसको अच्छे से इस तरीके से थिक सा बना लिया है। अब इसको हम दो मिनट का टाइम देंगे। अगर आपको ज़्यादा जल्दी है तो आप इसमें थोड़ा सा बेकिंग पाउडर या खाने वाला मीठा सोडा डाल सकते हैं, लेकिन मुझे जल्दी नहीं है और वो हेल्दी भी नहीं होगा, तो मैं इसे नेचुरल तरीके से फूलने दूँगी दो मिनट के लिए। जब तक ये फूल रहा है इसे साइड में रखेंगे और दूसरा काम करेंगे।
तो फ्रेंड यहाँ पे देखिए पाँच मिनट हो चुका है। यहाँ पे प्याज और आलू ने जितना पानी छोड़ना था छोड़ दिया है। यहाँ पे देखिए ये हमारा जो मिश्रण है ये हल्का सा चिपचिपा हो चुका है और हल्का सा गीला हो गया है। इसीलिए मैंने बोला था कि आपको इसके अंदर पानी नहीं ऐड करना है, क्योंकि प्याज और आलू बाद में पानी फिर से छोड़ेगी और इस तरीके से आपका थिक सा रेडी हो जाएगा और ना बहुत ज़्यादा गाढ़ा है ना बहुत ज़्यादा पतला। तो इस तरीके से आप बना के इसे स्टोर भी कर सकते हैं, लेकिन स्टोर करने समय आपको ख्याल ये रखना है कि इसके अंदर नमक नहीं ऐड करना है। नमक आपको तभी ऐड करना है जब आप इस रेसिपी को बनाने लगे तभी। तो चलिए चलते हैं बनाने के प्रोसेस की तरफ डियर। तो फ्रेंड आ गया है गैस की तरफ। यहाँ पे देखिए मैंने एक पैन लिया, आप चाहे तो इसकी जगह पे कढ़ाई भी ले सकते हैं, जो भी बर्तन लीजिए थोड़ा सा भारी लीजिए। अब इसमें हम डाल देंगे एक टेबल स्पून तक ऑयल। आप घी और बटर भी डाल सकते हैं, सरसों का तेल भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पे मिश्रण में हमारे सारे फ्लेवर पहले से ऐड है, तो हमें यहाँ पे तेल में कुछ भी ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। जैसे ही तेल गर्म हो जाएगा अपना तैयार मिश्रण को हम इसके अंदर ऐड कर देंगे सारा का सारा। और यहाँ पे आपको ख्याल ये रखना है गैस का जो फ्लेम है वो मीडियम रखना है और जो बर्तन लीजिएगा थोड़ा सा भारी लीजिएगा ताकि जले ना। और इस तरीके से फैला हुआ लेंगे तो क्या होगा कि आपको इसे चलाने में दिक्कत नहीं होगी। तो ये जो लगा हुआ चम्मच का है उसको भी हम निकाल लेंगे ताकि कुछ भी वेस्ट ना हो। अब हम गैस के फ्लेम को मीडियम कर दिए, इस तरीके से मिक्स करते हुए इसको पका लेंगे। यहाँ पे इसको पकाने में आपको मुश्किल से एक से दो मिनट का टाइम लगेगा। यहाँ पे इस बात का ख्याल ये रखना है कि आपको गैस का फ्लेम हाई नहीं करना है और जल्दबाजी नहीं करनी है। कंटिन्यू चलाते हुए आप इसको पका लीजिए। मुश्किल से एक से दो मिनट पे ये कलर चेंज करना शुरू कर देगा और इसको चेक करने का तरीका भी बताएंगे। तो यहाँ पर देख सकते हैं कलर चेंज होना शुरू हो चुका है और गैस का जो फ्लेम है वो मैंने मीडियम ही रखा है। हाई फ्लेम पे आप इसको मत बनाइएगा। और यहाँ पे इसकी पहचान ये है, जब ये कुक होने लगता है तो सबसे पहले तो इसका कलर चेंज हो जाता है और दूसरी बात ये बिल्कुल अच्छे से सिमटने लगता है और इस तरह से इसका जो चिपचिपापन होता है वो ख़त्म हो जाता है और ये एक डो के फॉर्म में आ जाता है। तो यहाँ पे हमें इसको कितना पकाना है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे हमें सिर्फ इसको 80% ही पकाना है और 20% कच्चा होना चाहिए। तो इसको चेक करने का तरीका भी बताएंगे आपको। तो फ्रेंड मैं आपको याद दिला देती हूँ, अगर आपने अभी तक हमारी रेसिपी को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए। आपके लाइक से हमें पता चलता है कि आपको रेसिपी पसंद आ रही है या नहीं, और ना पसंद आ रही हो तो आप इसे डिसलाइक भी कर सकते हैं, लेकिन कुछ ज़रूर कर दीजिए। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से हमने इसको मिक्स कर लिया है, कलर चेंज हो चुका है और यहाँ पे ये बिल्कुल अच्छे से सिमट रहा है और इस तरीके से इकट्ठा हो गया है। अब मैं आपको इसको चेक करने का तरीका बताऊंगी। इस तरीके से थोड़ा सा मिश्रण लीजिए, काफ़ी जल रहा है, और इस तरीके से आप इसको गोला बनाइए। और गोला बनाते समय आपको ख्याल ही रखना है कि उसमें क्रैक ना आ रहे हों। अगर क्रैक आ रहे हैं तो समझ जाइए थोड़ा सा और पकाइए। तो बिल्कुल अच्छे से जब तक स्मूथ नहीं बनेगा गोला आपको पकाना है। तो यहाँ पे देखिए मैंने इसको अच्छे से कुक कर लिया है। गोला आप फिर से बना के देखेंगे, ये देखिए।
ये देखिए, इस बार जो गोला बनना है बिल्कुल अच्छे से चिकना है और कोई भी क्रैक नहीं है। अब गैस के फ्लेम को बंद कर देंगे और इस मिश्रण को हम ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। जब तक ये ठंडा हो रहा है इसे साइड में रखते हैं और दूसरा काम करते हैं। तो यहाँ पे देखिए कढ़ाई को मैंने बिल्कुल अच्छे से गर्म कर लिया है। जब हमारी कढ़ाई अच्छे से गर्म हो जाएगी तब इसमें हम हाफ टी स्पून डालेंगे ऑयल। ऑयल को बिल्कुल अच्छे से गर्म होने देंगे। जब तक ऑयल गर्म नहीं होगा हमें कुछ भी नहीं करना है। जैसे ऑयल गर्म हो जाएगा एक इंच के अदरक को इस तरीके से मोटा मोटा कट कर लिया, ये डाल देंगे। थोड़ा सा जीरा डाल देंगे और चौथाई चम्मच हम इसमें डाल देंगे सौंफ। दोनों के कॉम्बिनेशन से बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। एक चुटकी जाएगी हींग और तीन कलियाँ हम डालेंगे लहसुन की। और यहाँ पे हम सारी चीज़ों को 10 से 15 सेकंड अच्छे से भून लेंगे, काला बिल्कुल भी नहीं करना है। जैसे ये भुन जाएगी हम इसमें डाल देंगे एक मीडियम साइज़ की प्याज, जिसको मैंने इस तरीके से मोटा मोटा कट कर लिया है। और यहाँ पे प्याज को हमें ना ही काला करना है ना ही ब्राउन करना है, बस हल्का सा ये ट्रांसपेरेंट हो जाए, बस इतना पकाना है। तो यहाँ पे देखिए प्याज हमारी ट्रांसपेरेंट हो चुकी है, हल्की सी लाइट सी पिंक हो गई है। तो अब इसके बाद हम इसमें डालेंगे क्या, आइए आपको बता देते हैं, एक मीडियम साइज़ का टमाटर जो लाल होना चाहिए। लाल टमाटर से बहुत ही अच्छा रेस्ट आएगा, सॉरी रंग आएगा। तो यहाँ पे टमाटर अगर आपके पास लाल ना हो तो आप इसकी जगह पे क्या डाल सकते हैं, काश्मीरी लाल मिर्च भी डाल सकते हैं टमाटर में। यहाँ पे हम टमाटर को 10 से 15 सेकंड पका लेंगे। अब इसके बाद इसके अंदर ऐड कर देंगे हम थोड़ा सा नमक, ताकि टमाटर और प्याज जल्दी से सॉफ्ट हो जाए। थोड़ा सा चाट मसाला, जिससे ये चटपटा बनेगा। अगर ना हो तो स्किप भी कर सकते हैं डियर, आप इसकी जगह पे इमली का पल्प भी डाल सकते हैं या फिर नींबू का रस भी डाल सकते हैं। यहाँ पर देखिए सारी चीज़ों को अच्छे से भून लिया है। फिर थोड़ी सी कुटी हुई लाल मिर्च एक से दो चुटकी और एक चम्मच हम इसमें डाल देंगे मूंगफली। मूंगफली हमें लास्ट में डालना है क्योंकि हमें मूंगफली को काला नहीं करना है। मूंगफली डालने से ये रेसिपी प्रोटीन से भरपूर हो जाएगी और बहुत ज़्यादा टेस्टी होने के साथ साथ लंबे समय तक ख़राब नहीं होगी। तो यहाँ पे मूंगफली को हमें लास्ट में डाल के 10 से 15 सेकंड कुक कर लेना है। मूंगफली अच्छे से क्रिस्पी हो चुकी है। अब गैस के फ्लेम को हम बंद कर देंगे और यहाँ पे हम इसको मिक्सी के जार में ट्रांसफ़र करेंगे। तो चलिए जार में ट्रांसफ़र करके फिर आपको दिखाते हैं। तो फ्रेंड यहाँ पे देखिए मैंने इसको पीस लिया है। पीसने में बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होती है क्योंकि प्याज और टमाटर में खुद का पानी होता है। अब इसको आप चाहे तो ऐसे भी इंजॉय कर सकते हैं, ऐसे भी बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। लेकिन मैं इसके ऊपर लगाऊंगी तड़का, जिससे सेल्फ लाइफ भी बढ़ जाएगी, टेस्ट भी बढ़ जाएगा और देखने में जितनी ज़्यादा खूबसूरत लगेगी खाने में उससे ज़्यादा टेस्टी लगेगी और 10 से 15 दिन तक बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगी। चाहे तो फ्रिज में स्टोर कीजिए, चाहे तो कहीं भी रखिए। थोड़ा सा पानी डाल देंगे। मैंने इसको बहुत ज़्यादा पतला नहीं रखा है, थोड़ा सा गाढ़ा बनाया है। ये देखिए, तो तड़का लगाने के लिए क्या करेंगे, सबसे पहले हम गैस को ऑन कर देंगे। गैस का जो फ्लेम है वो मीडियम रखेंगे। यहाँ पे तड़के पैन में मैंने एक चम्मच तेल को अच्छे से गर्म होने के लिए रख दिया है। जब तक तेल गर्म हो रहा है हम आपको बता देते हैं तड़के में हम क्या-क्या यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे मैंने तीन से चार कड़ी पत्ते लिए हैं, थोड़ा सा मैंने जीरा लिया है, थोड़ा सा एक चुटकी हींग लिया है और थोड़ा सा सरसों लिया है और एक दो दाना हमने कलौंजी भी डाल दिया है, जिसको मगरैली बोलते हैं। अगर आपके पास कलौंजी ना हो तो स्किप कर सकते हैं। तेल को बिल्कुल अच्छे से गर्म कर लेंगे। जैसे ही तेल गर्म हो जाएगा सारी चीज़ों को ऐड कर देंगे और इसको हम अच्छे से चटका लेंगे 10 से 15 सेकेंड। यहाँ पे आपको ख्याल ये रखना है, तड़के को हमें काला नहीं करना है, बस चटका लेना है अच्छे से। यहाँ पे देखिए तड़का हमारा चटक गया है, गैस के फ्लेम को हम बंद कर देंगे और इसके अंदर ऐड कर देंगे। ये देखिए तड़का लगने के बाद जो इसकी सेल्फ लाइफ है वो भी बढ़ जाएगी, लुक भी कितना अच्छा हो गया है और टेस्ट तो दुगना हो गया है। तो चलिए इसको साइड में रख देते हैं और दूसरी रेसिपी की तरफ बढ़ते हैं। तो फ्रेंड यहाँ पे देखिए ये मिश्रण इतना ठंडा हो गया कि हम इसे आराम से छुपा रहे हैं। अब थोड़ा सा ऑयल लगा लेंगे अपनी हथेलियों पे और इस तरीके से ग्रीस कर लेंगे और अब इसको हम 10 से 15 सेकंड मस लेंगे। मसलने से दो फायदे होंगे, एक तो ये नाश्ता बहुत ही ज़्यादा कुरकुरा और क्रिस्पी बनेगा, चाहे गर्म खाइए चाहे ठंडा खाइए। और दूसरी बात, इसमें जो बिखरावपन है वो ख़त्म हो जाएगा, क्योंकि आटे को हमने पका लेते हैं तो इस तरीके से बिखरावपन आ जाता है। जब आप इसको अच्छे से मसल लेते हैं तो वो ख़त्म हो जाता है। तो यहाँ पर देखिए इस तरीके से हमारा आटा बिल्कुल अच्छे से रेडी हो चुका है। यहाँ पे हम ले लेंगे चकला और इसके ऊपर डालेंगे थोड़ा सा ऑयल, जिससे क्या होगा, जब हम रेसिपी को बनाएंगे तो रेसिपी को बिल्कुल भी चिपकाएगा नहीं और चकला आसानी से निकाल देगा। तो देखिए इस तरीके से हमने ग्रीस कर लिया है। यहाँ पे हम क्या करेंगे, इस तरीके से बड़ा सा गोला बना लेंगे पहले और इस तरह से रख के इसको चपटा कर लेंगे। यहाँ पे हम ले लेंगे बेलन, बेलन पे भी हल्का सा ऑयल लगा लेंगे, जिससे ये बेलन पे भी नहीं चिपकेगा। और अब इसको हम बेलेंगे। यहाँ पे ख्याल ये रखना है कि इसे हमें बहुत ज़्यादा पतला नहीं बेलना है, हल्का सा मोटा रखना है। तो इस तरीके से हम इसको घुमाते हुए बेल लेंगे। तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा मोटा या बहुत ज़्यादा पतला नहीं रखना है, हल्का सा मोटा रखना है, जिससे ये रेसिपी बहुत ही ज़्यादा कुरकुरी और खस्ता बनेगी और खा के मज़ा आ जाएगा। तो फ्रेंड होली आने वाली है, ऐसे में मेहमानों का आना जाना लगा रहेगा, तो इस रेसिपी को आप बना के नाश्ता बनाने के झंझट से आज़ादी पा सकते हैं और दिल खोल के कलर कर सकते हैं। तो फ्रेंड यहाँ पे देखिए मैंने इसको अच्छे से बेल लिया है। अब यहाँ पे हम क्या ले लेंगे, यहाँ पे हम ले लेंगे गिलास। अगर आपके पास गिलास ना हो तो आप कटोरी भी ले सकते हैं या फिर कटर भी ले सकते हैं, कोई भी धारदार चीज़ ले लीजिए और इस तरीके से आप इसको कट कर लीजिए। तो मैं इसे simple गोल तरीके से बना रही हूँ, आप चाहें तो इसे थ्री एंगल, फोर एंगल या फिर कोई और शेप में भी बना सकते हैं। आप इसे डायमंड शेप में भी बना सकते हैं और आप इसे स्टार शेप में भी बना सकते हैं। तो देखिए इस तरीके से हमें इसकी थिकनेस रखनी है, बहुत ज़्यादा ना मोटा है ना बहुत ज़्यादा पतला है। इस तरीके से बनाएंगे तो बहुत ज़्यादा ये खस्ता बनेंगे और आपको खा के मज़ा आ जाएगा। और इसमें आपको समोसा, कचौड़ी और पकौड़ी तीनों का टेस्ट मिलेगा। तो देखिए ये जो एक्स्ट्रा होगा इसको हम फिर से आटे में मिला के बना लेंगे, कुछ भी वेस्ट नहीं होगा। तो देखिए इस तरीके से बना के आप इसे हवाबंद डिब्बे में भर के रख भी सकते हैं और जब आपका दिल करे आप निकाल के बना सकते हैं। तो चलिए बाकी बना लेते हैं, फिर आपसे मिलते हैं।
तो फ्रेंड इस तरीके से मैंने रेडी कर लिए हैं। यहाँ पे देखिए कितने ज़्यादा क्यूट लग रहे हैं। अब चलिए चलते हैं इसको बनाने के प्रोसेस की तरफ डियर। तो फ्रेंड आ गए गैस की तरफ। यहाँ पे देखिए मैंने एक पैन लिया, आप चाहे तो इसकी जगह पे कढ़ाई भी ले सकते हैं। जो भी बर्तन लीजिए थोड़ा सा भारी और फैला हुआ लीजिए। इसके दो फायदे होंगे, एक बार तेल गर्म हो जाएगा तो जल्दी ठंडा नहीं होगा और नाश्ता बहुत ही जल्दी कुक होगा, और दूसरी बात आप एक बार में बहुत सारा बना पाएंगे। तो तेल अच्छे से गर्म हो गया, इस तरीके से चेक करेंगे, हथेली को ऊपर रखेंगे। अगर आपको गर्माहट महसूस हो रही तो समझ जाइए तेल गर्म हो चुका है। जब एक बार तेल गर्म हो जाएगा तो अपने तैयार नाश्ते को इस तरीके से डाल देंगे। यहाँ पे आपको ख्याल ही रखना है कि एक बार में उतना ही डालना है जितना कि पलटने में दिक्कत ना हो। तो यहाँ पे मेरे पैन में चार आ गया है तो मैंने चार डाल दिया है। अब इसको हम मीडियम फ्लेम पे दो मिनट के लिए पकने देंगे और दो मिनट के बाद हम इसको टर्न करेंगे। यहाँ पे आपको ख्याल ये रखना है कि इसे हाई फ्लेम पे नहीं बनाना है और ना ही लो फ्लेम पे। हाई फ्लेम पे बनाएंगे तो ऊपर से तो कलर आ जाएगा लेकिन अंदर से खस्ता नहीं बनाएंगे, और लो फ्लेम पे पकाएंगे तो ऑयली बनेंगे। तो चलिए दो मिनट पका लेते हैं, फिर आपसे मिलते हैं। तो फ्रेंड दो मिनट हो चुका है इसको पकते हुए। इसकी पहचान ये है जब ये पक जाते हैं तो ऊपर की तरफ आने लगते हैं। अब इस तरीके से हम नाइफ ले लेंगे और इस तरीके से इसको पलट देंगे। ये देखिए कितना ज़रा खूबसूरत सा कलर आ चुका है, गोल्डन सा। और पलटने के बाद अब इसको हम दोबारा दूसरे साइड एक मिनट पकाएंगे। टोटल इसको बनने में तीन मिनट का टाइम लगेगा और आपको इसे खा के मज़ा आ जाएगा। तो चलिए एक मिनट और पका लेते हैं। तो फ्रेंड एक मिनट हो चुका है इसको दूसरे साइड से भी पकते हुए। यहाँ पे देखिए कितने अच्छे से फूले फूले से बने हैं, अंदर से खस्ता बने हैं। यहाँ पे अब हम गैस के फ्लेम को हाई कर देंगे और इस तरीके से अलटते पलटते हुए हाई फ्लेम पे दस सेकंड पकाएंगे। इससे क्या होगा कि ऊपर से बहुत ही अच्छे से क्रिस्पी हो जाएंगे और बहुत ही प्यारा सा कलर आ जाएगा। अब इसको हम निकाल लेंगे। निकालने के लिए इस तरीके से छन्नी का इस्तेमाल करेंगे ताकि जो एक्स्ट्रा तेल है वापस इसी में चला जाए। ये देखिए कितना ज़रा खूबसूरत सा और मिनटों में बन जाता है ये नाश्ता, अगर आप इसकी प्रिपरेशन पहले से करके रखते हैं और किचन की बेसिक चीज़ों के साथ। दोबारा बनाने के लिए हमें क्या करना है, तेल को फिर से अच्छे से गर्म कर लेना है। जब तक आपका तेल गर्म नहीं होगा आपको नहीं डालना है। जैसे ही तेल गर्म हो जाएगा अपना बाकी बचा ही बना लेंगे। तो चलिए बना लेते हैं, फिर आपसे मिलते हैं। तो फ्रेंड बनकर रेडी हो चुका है हमारा चटपटा सा कुरकुरा सा करारा सा नाश्ता। देख लीजिए इसका फाइनल रिजल्ट कितना ज़रा खूबसूरत लग रहा है, जितना ज़रा देखने में खूबसूरत लग रहा है खाने में से ज़्यादा क्रिस्पी है। यहाँ पे देखिए हथेली पे प्रेस कर रहे हैं तो बिल्कुल भी ऑयल नज़र नहीं आ रहा, क्योंकि ये बिल्कुल भी ऑयली नहीं बनते हैं, क्योंकि आटे को हमने भून के लिया है। और यहाँ पे मैं आपको तोड़ के दिखा रही हूँ अंदर से कितने ज़्यादा खस्ता बने हैं। इस तरीके से जब लेयर अलग हो जाती है इसका मतलब ये बिल्कुल अच्छे से खस्ता बने। यहाँ पे मैंने इसको सर्व किया है ये वाली चटनी के साथ, जिसकी रेसिपी मैंने आपके साथ शेयर की है। इस चटनी के साथ जो इसका कॉम्बिनेशन है बहुत ही अच्छा लगता है। आप एक बार इस रेसिपी को इस चटनी के साथ चख लेंगे तो जब भी रेसिपी बनाएंगे चटनी ज़रूर बनाएंगे, इसकी मैं गारंटी लेती हूँ। अगर आप चटनी नहीं बनाना चाहते तो आप इसे केचप के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं। अगर आपको होममेड केचप की रेसिपी चाहिए तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करना, मैं आपके साथ शेयर करूंगी। तो फ्रेंड आप इसे बच्चों के टिफिन बॉक्स में, पति के लंच बॉक्स में दे सकते हैं। जब भी आपको छोटी मोटी भूख सताए तो आप इस रेसिपी को बनाकर खा सकते हैं, बच्चों को भी खिला सकते हैं।
जितनी ज़्यादा देखने में खूबसूरत लग रही है, खाने में से ज़्यादा मज़ेदार है, एकदम खस्ता है। देखिए कितनी ज़्यादा खस्ता बनी है। तो चलिए इस रेसिपी को हम साइड में रख देते हैं और दूसरी रेसिपी की तरफ बढ़ते हैं। और कौन सी रेसिपी आपको ज़्यादा पसंद आई कमेंट बॉक्स में लिखना मत भूलिएगा और साथ ही रेसिपी को एक लाइक ज़रूर दीजिएगा। तो चलिए इसको साइड में रख देते हैं। यहाँ पे देखिए जो हमने बैटर को रखा था, यहाँ पे देखिए उसने अपना पानी छोड़ दिया है और इस तरीके से गीला हो चुका है। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ पे जो आलू हमने पानी में डाल के रखे थे वो हम इसके अंदर डाल देंगे। तो यहाँ पे हमने इस तरीके से थोड़े आलू डाल दिए और अब इसको हम इस तरीके से इसके अंदर कोट करेंगे। और इस तरीके से कोट करने के बाद अब इसको हम बना लेंगे। तो यहाँ पे आपको इस तरीके से लेना है और इसके ऊपर डाल के इस तरह से हल्का हल्का सा लगा देना है। और अब चलिए इसको चलते हैं बनाने के प्रोसेस की तरफ डियर। तो फ्रेंड आ गए गैस की तरफ। यहाँ पे देखिए तेल को मैंने बिल्कुल अच्छे से गर्म कर लिया। जब हमारा तेल गर्म हो जाएगा तो गैस के फ्लेम को हम मीडियम कर देंगे और मीडियम फ्लेम पे ही रेसिपी को बनाएंगे, क्योंकि आलू हमारा इस तरीके से कच्चा है तो हाई फ्लेम पे नहीं बनाना है। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से हम डाल देंगे। तो यहाँ पे देखिए बहुत ही सुंदर सा लुक बनता है। इसमें आपको फिंगर का भी मज़ा मिलेगा और पकौड़ी का भी, और आपको खा के मज़ा आ जाएगा और बच्चों के लिए भी कुछ यूनिक हो जाएगा। और आप इसे ट्राई करेंगे तो मेहमान भी आपसे खुश हो जाएंगे और रेसिपी पूछे बिना नहीं जाएंगे। यहाँ पे देखिए एक बार में उतना ही डालना है जितना कि आपको पलटने में दिक्कत ना हो। तो यहाँ पे बस आपको ख्याल ये रखना है, थोड़ा-थोड़ा दूरी पे डालना है, आपस में चिपकाना नहीं है। नहीं तो क्या होगा, जब ये पकेंगे तो आपस में चिपक जाएंगे और फिर इसकी जो कोटिंग है वो निकल जाएगी। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से हमें एक बार में उतना ही डालना है जितना कि इसमें आ जाए। ये मैं आपको इसीलिए बता रही हूँ ताकि आपकी रेसिपी बेकार ना हो। तो यहाँ पे देखिए मैंने डाल दिया। अब इसको दो मिनट के लिए पका लेंगे मीडियम फ्लेम पे, फिर टर्न करेंगे। तो चलिए दो मिनट पका लेते हैं। तो फ्रेंड दो मिनट हो चुका है इसको पकते हुए। अब इसको हम टर्न कर देंगे। तो यहाँ पे देखिए कितना प्यारा सा कलर आ चुका है। और यहाँ पे इस तरीके से हमें नाइफ से या फिर चम्मच के पीछे वाले भाग से इसको टर्न कर देना है। और यहाँ पे टर्न करने के बाद अब इसको हम दूसरे साइड भी दो मिनट पकाएंगे। टोटल इसको बनने में चार मिनट का टाइम लगेगा और आपको खा के मज़ा आ जाएगा। कुछ नया शेयर किया है आपके साथ तो इस रेसिपी को दिल खोल के शेयर करना और रेसिपी में कुछ भी अच्छा लगे तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर करना। तो चलिए एक मिनट और पका लेते हैं। तो फ्रेंड यहाँ पे देखिए एक मिनट हो चुका है इसको पकते हुए। टोटल इसको बनने में तीन से चार मिनट का ही टाइम लगेगा। यहाँ पे देखिए इस तरीके से अब गैस के फ्लेम को हाई कर दिया और दस सेकंड इसे हाई फ्लेम पे पकाएंगे ताकि इसका कलर बहुत ही अच्छा आ जाए। तो यहाँ पे देखिए अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो गए हैं। अब इसको हम इस तरीके से छन्ने में निकाल लेंगे ताकि जो एक्स्ट्रा तेल है वापस इसी में चला जाए। ये देखिए तो लग रहे हैं ना कमाल के। आप एक बार इसे बनाएंगे तो इसे बार-बार जिद करके बच्चे आपसे बनवाएंगे। ये देखिए और यहाँ पे दोबारा बनाने के लिए हमें तेल को फिर से अच्छे से गर्म कर लेना है। जब तक तेल गर्म नहीं होगा हमें फिर से नहीं डालना है। और जैसे ही तेल गर्म हो जाएगा हम अपना बना लेंगे। तो चलिए बना लेते हैं, फिर आपसे मिलते हैं।
तो फ्रेंड बनकर रेडी हो चुका है हमारा चटपटा सा कुरकुरा सा करारा सा नाश्ता। देख लीजिए इसका फाइनल जग कितना ज़रा खूबसूरत लग रहा है, जितना ज़रा देखने में खूबसूरत लग रहा है, खाने में ज़्यादा क्रिस्पी है और अंदर से बिल्कुल सॉफ्ट है। यहाँ पे देखिए कितने अच्छे से कुक हो गया है और इस वाली चटनी के साथ जो इसका कॉम्बिनेशन है वो अलग ही लेवल का है। अगर आप चटनी नहीं बनाना चाहते तो आप इसे केचप के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं। होममेड केचप की रेसिपी चाहिए तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करना, मैं आपके साथ शेयर करूँगी। आप इसे ग्रीन चटनी के साथ, मोमोज चटनी के साथ, चाय के साथ या फिर ऐसे भी इंजॉय कर सकते हैं। तो फ्रेंड जब भी आपके वहाँ एकदम से मेहमान आ जाए और आपको कुछ भी समझ में ना आए क्या बनाया जाए तो आप इस रेसिपी को ट्राई कर सकते हैं। मेहमान भी खुश, आप भी खुश और बाहर के पकौड़ों से आपको निजात मिल जाएगी क्योंकि वो काफ़ी ज़्यादा कॉस्टली होती है और समोसे मंगाते हैं तो दस रुपये का एक मिलता है और आपका बजट भी बढ़ जाता है। और ये आप बहुत ही कम चीज़ों में बनाकर मेहमानों को खुश करते हैं, खुद भी खा सकते हैं। तो चलिए मुझसे तो वेट नहीं हो रहा है, मैं जा रही हूँ इसे एंजॉय करने। आप भी बनाइए, खाइए, अपनी फैमिली वालों को खिलाइए। कौन सी रेसिपी आपको ज़्यादा पसंद आई जल्दी से कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। और रेसिपी में कुछ भी अच्छा लगे तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Love you all, bye and take care.